जय हिंद। इस बहुत छोटे से वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं एयर कंडीशनिंग में जो TON यूज़ होता है, TON, उसका क्या मतलब होता है। तो आइए शुरू करते हैं। बॉडीली कंफर्ट के लिए दो फैक्टर्स महत्वपूर्ण हैं। जैसे हमें गर्मी लग रही है या ठंड लग रही है, इसके लिए दो महत्वपूर्ण फैक्टर्स होते हैं। क्या? एक तो टेम्परेचर। ये टेम्परेचर जनरली हमें अच्छा लगेगा अगर ये होगा 23 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर ये इस रेंज में आ रहा है तो we will be comfortable, bodily comfort रहेगा ऐसे कंडीशन में। जो दूसरी चीज़ है वो है रिलेटिव ह्यूमिडिटी। रिलेटिव ह्यूमिडिटी ये जनरली कहते हैं 55-60% होनी चाहिए, या फिर रफली मान लो 60 टू 65% के आसपास अगर ये रहती है तो हम कहेंगे कि it is a condition of bodily comfort, comfort है ऐसे टेम्परेचर। और तो जो एयर कंडीशनिंग है, AC जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं, Air conditioners, ठीक है, वो कूलिंग कैपेसिटी जो इसकी होती है, आप देखते होंगे कूलिंग कैपेसिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं TON में, TON, TON में हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं, cooling capacity of any AC, ठीक है। तो Air conditioner एक्चुअली करता क्या है, ये जो ये दो कंडीशंस हैं टेम्परेचर और रिलेटिव ह्यूमिडिटी की, ये हमें प्रोवाइड करता है और इस कूलिंग कैपेसिटी को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं TON में, ठीक है। एक TON का AC होता है, 2 TON का AC होता है, 1.5 का होता है, है ना, देखा होगा आपने। तो एक चीज याद रखना, it has nothing to do with mass, nothing to do with mass, इसके मास से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो फिर किस चीज से है? तो एक चीज याद रखना कि 1 TON का मतलब है, क्या मतलब है इसका, 12,000 BTU, 12,000 BTU, that is British Thermal Unit. BTU is British, British Thermal Unit. तो मतलब क्या हुआ इसका, 1 TON का, 1 TON का जो AC है वो 12,000 ब्रिटिश थर्मल यूनिट का हीट, इतना हीट ट्रांसफर करेगा।
from the room, room से, रूम से ट्रांसफ़र करेगा इतना, ठीक है। एक चीज़ याद रखना, वन BTU जो होता है ये अगर हम जूल में देखें ऐसा यूनिट में, तो ये 1055 जूल होता है, 1055 जूल, ठीक है। तो एक घंटे में एक ton का AC 12,000 BTU हीट ट्रांसफ़र करता है और यही बताता है कि ये हीट ट्रांसफ़र की जो यूनिट है, ये लिमिट है, वो इस AC के टनेज में पता चलती है, ना कि इसका किसी भी प्रकार से कोई भी लेना देना इसके मास से बिल्कुल नहीं है, ठीक है। होप आपको ये बात समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।